ना बीच में बैठा इसी वजह से।
ओ बॉय भाई तगड़ा व्हील स्पिन है यार गाड़ी में।
तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं नई नवेली TATA पंच का drive review, और आप लोग को बताऊंगा भाई कैसी चलती है ये गाड़ी रोड्स पर और कैसा क्या मज़ा आता है, सारी चीज़ों की हम लोग बात करेंगे। जो ये गाड़ी है ना आप लोग की पच्चीस किलोवाट आवर बैटरी पैक में और पैंतीस किलोवाट आवर बैटरी पैक में मिल जाती है, जिसको TATA मीडियम रेंज और लॉन्ग रेंज में कह के बेच रही है। जिसका बेस वेरिएंट है वहाँ पे सिर्फ मीडियम रेंज ही मिलेगा, बाकी जो उससे ऊपर सभी वेरिएंट्स हैं वहाँ पे आप लोग को लॉन्ग रेंज और मीडियम रेंज दोनों का ऑप्शन मिल जाएगा। भाई अगर लॉन्ग रेंज आप ले रहे हो तो जाहिर सी बात है इसके अंदर में रेंज का डिफरेंस भी आएगा। जो गाड़ी की लॉन्ग रेंज है वहाँ पे ड्राइव रेंज है चार सौ इक्कीस किलोमीटर की मिलेगी, और जो मीडियम रेंज है वहाँ पे तीन सौ पैंतीस किलोमीटर की ड्राइव रेंज मिलेगी। वहीं पावर का भी डिफरेंस आएगा। जो आपकी मीडियम रेंज है वहाँ पे अस्सी बी एच पी और एक सौ चौदह एन एम का टॉर्क निकालेगा, और जो आपकी लॉन्ग रेंज है वहाँ पे एक सौ बीस बी एच पी और एक सौ नब्बे एन एम का टॉर्क निकालेगा। और जो है एक्सेलरेशन में भी डिफरेंस आएगा भाई। जो मीडियम रेंज है वहाँ पे साढ़े तेरह सेकंड लेगी आपकी जीरो टू हंड्रेड होने में, वहीं जो लॉन्ग रेंज है वहाँ पे साढ़े नौ सेकंड लेगी जीरो टू हंड्रेड होने में। वो चीज़ भी हम लोग आगे जाके टेस्ट करेंगे भाई गाड़ी का कैसा पिकअप है। और इस गाड़ी के अंदर में आप लोग को एक लाख साठ हज़ार किलोमीटर या फिर आठ साल की वारंटी मिलती है गाड़ी की मोटर की और गाड़ी की बैटरी पैक की। वहीं जो कंप्लीट गाड़ी की वारंटी है वो आप लोग को तीन साल या फिर एक लाख पच्चीस हज़ार किलोमीटर की मिलती है। अगर आप इस गाड़ी को दिल्ली में बाय करते हैं तो वहाँ पे क्या रहेगा, आर टी ओ फ्री रहेगा। और अगर आप इस गाड़ी को हरियाणा में बाय करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को गाड़ी के अंदर में कोई आर टी ओ फ्री नहीं रहेगा, वही ढाई परसेंट का रेट आप लोग को यहाँ पे पे करना पड़ेगा। और इस गाड़ी के अंदर में फिलहाल में हरियाणा में कोई भी सब्सिडी नहीं चल रही है। अब बताते हैं भाई गाड़ी चलने में कैसी है। सबसे पहले अगर आप गाड़ी में बैठते हो तो उसमें देखते हो आप गाड़ी का सीटिंग कंफर्ट। तो गाड़ी की जो सीटों की चौड़ाई है, अंडर थाई सपोर्ट है और जो गाड़ी के अंदर में लेग रूम दिया गया है वो काफ़ी अच्छा आप लोग को मिल जाता है। और सीट को ऊपर करने के बाद में बहुत अच्छी कमांडिंग सी पोजीशन यहाँ पे आती है। जो डैशबोर्ड है उससे ऊपर मैं हो जाता हूँ और जो गाड़ी का बोनट है वो भी बहुत अच्छी तर, बहुत अच्छी तरीके से विजिबिलिटी आती है। देखो मेरी छः फुट की हाइट है और पिचासी किलो वजन है, उसके अकॉर्डिंग तो सीट है बिल्कुल कंफर्टेबल है। अगर मान लो सौ किलो तक का भी सीट पर बैठेगा उसके लिए भी जो सीट है बिल्कुल कंफर्टेबल यहाँ पे रहेगी। अगर आप इस गाड़ी का कंफर्ट सेकंड रो में देखना चाहते हैं तो इससे पहले वाली वीडियो मैंने डाल रखी है, वहाँ पे मैंने इस गाड़ी का रिव्यू दिया हुआ है। जैसे आप इस गाड़ी की स्पीकर्स की क्वालिटी सुनो पहले। जो गाड़ी के अंदर में स्पीकर्स की क्वालिटी मिलती है वो भी भाई काफ़ी अच्छी सी यहाँ पे मिल जाती है। सब वूफर जो है गाड़ी के अंदर नहीं आते, फिर भी स्पीकर्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। जैसे बीच में अब नई डिजिटल की डिस्प्ले यहाँ पे हो चुकी है और टच स्क्रीन भी जो है इस गाड़ी की चेंज हो चुकी है।
पूरी धूप में मैं इस गाड़ी को ड्राइव कर रहा हूँ। सनरूफ का जो शेड है वो भी मैंने ओपन कर रखा है, फिर भी जो है इनकी स्क्रीन में कहीं भी मुझे कोई ग्लेयर फील नहीं हो रही है। एक नंबर की डिस्प्ले आप लोग को मिलती है, क्रिस्पीनेस के मामले में बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और जो ये डिस्प्ले है बिल्कुल भी लैग नहीं करती है। रिवर्स कैमरा की क्वालिटी भी जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी सी आप लोग को मिल जाती है। और जो इस गाड़ी का ए सी का रेस्पॉन्स है, अभी फ़िलहाल में भाई सर्दियाँ चल रही हैं, इतना टेस्ट नहीं हो पाएगा, फिर भी मैंने इस गाड़ी का ए सी चला के देखा तो जो रेस्पॉन्स है भाई, देखो फिलहाल में सर्दियाँ चल रही है ना तो इतना कुछ पता नहीं चलेगा, तो मेरे को देखो अभी तो ठीक लगा है, बाकी गर्मियों में जाके पता चलेगा इस गाड़ी का कैसा रेस्पॉन्स है। अगर इस गाड़ी इस गाड़ी के अंदर में ना तीन मोड्स आप लोग को मिल जाते हैं, इको मोड, सिटी मोड और स्पोर्ट्स मोड। जब आप इस गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो वो सिटी मोड में ही स्टार्ट होगी, बाद में इको मोड और स्पोर्ट्स मोड में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे इस गाड़ी का जो पैडल दिया हुआ है ना, वो आपने पेट्रोल डीजल गाड़ी चलाओगे और उसके बाद में इस पंच ईवी को चलाओगे तो हल्के से इसके पैडल में डिफरेंस आप लोगों को लगेगा। एकदम थोड़ा सा टैप करते हैं ना तो एकदम सडन में रिस्पॉन्स नहीं आता है, कुछ एक सेकंड का यहाँ पे मुझे डिले लगा है। जैसे मैं इसके पैडल को दबाता हूँ, फिर पैडल दबाने के बाद कुछ एक सेकंड, मिली सेकंड जिसे आप बोल सकते हैं, उसका डिले है, सेकंड का भी नहीं मिली सेकंड का यहाँ पे डिले है। फिर जो है गाड़ी मेरी बिल्कुल बढ़िया तरीके से चलती है। सिटी मोड में ऐसी कोई दिक्कत मुझे नहीं आ रही है गाड़ी को ड्राइव करने में, और मैं इस गाड़ी को हाईवे पे भी ड्राइव करूँगा और इस गाड़ी को सिटी में भी ड्राइव करूँगा। फिलहाल में मैं इसको सिटी ट्रैफिक में चलाने लग रहा हूँ। जो ट्रैफिक है ना यहाँ पे भाई अच्छा ज़्यादा सा हो रखा है, फिर भी गाड़ी के अंदर में कमांडिंग पोजीशन है तो मुझे चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। अगर आप इस गाड़ी को सिटी ड्राइव के लिए लेना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अगर कोई इसको लेडी ड्राइवर भी चलाएगा ना उसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि गाड़ी के अंदर में से कमांडिंग पोजीशन है भाई। और जो गाड़ी के ओ आर वी एम्स हैं वो भी काफ़ी बड़े बड़े हैं, साइड विंडो से ओ आर वी में से एक नंबर की विजिबिलिटी आ रही है, तो लेडी ड्राइवर भी गाड़ी बिल्कुल आसानी से इसको चला सकती है। अगर मान लो वही सीट नीचे, सीटिंग पोस्चर थोड़ा नीचे होता, कमांडिंग पोजीशन नहीं आती, तो वहाँ पे क्या है गाड़ी को ड्राइव करने में दिक्कत आती, पर इस गाड़ी के अंदर में ये भी दिक्कत नहीं है। अब गाड़ी का जो स्टीयरिंग व्हील है वो भी भाई बिल्कुल ऐसा है जैसे कि बिल्कुल मक्खन मलाई हो। एक उंगली से आप इस गाड़ी का स्टीयरिंग व्हील को काट सकते हैं। इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग व्हील जो है इस गाड़ी के अंदर में मिल जाता है। बट जो इस गाड़ी का हॉर्न है वो दबाने मतलब साइडों से नहीं दबता है। और जो बीच में इसके अंदर में जो दे रखा है ना हॉर्न को ब्लो करने के लिए, वो भाई थोड़ा सा मेरे को पता नहीं चलता, मतलब फील्स ही नहीं आती कि हॉर्न दब भी रहा है या नहीं दब रहा। तो एक ये दिक्कत जो है मुझे इस गाड़ी के अंदर लगी है। और टू स्पोक का स्टीयरिंग व्हील है, बहुत ज़्यादा मस्त है, लेदर रैप भी यहाँ पे आप लोग को मिल जाता है। और ये इल्यूमिनेटेड TATA का लोगो है ना, तो ये धूप में भी भाई दिखता है, ऐसा कुछ नहीं है कि ये दिखना बंद हो जाता है। बस हॉर्न की मुझे दिक्कत लगी, बाकी स्टीयरिंग व्हील का जो रेस्पॉन्स है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। और ऑटो हेडलैम्प, ऑटो वाइपर गाड़ी के अंदर में दोनों चीज़ें आप लोगों को मिल जाती हैं। ब्रेकिंग जो है वो भी इस गाड़ी के अंदर में बहुत ज़्यादा बढ़िया सी मिल जाती है। अब देखो भाई इस गाड़ी को मैं जीरो से स्पीड टेस्ट करूंगा कि इस गाड़ी का कैसा पिकअप है, और मेरे आप जो ट्रू एक्सप्रेशन रहते हैं ना वो ही चेक करना है क्या आ रहा है।
You are an intraday trader or deal in futures and options, this video is for you.
भाई wheel spin होता है इसमें तो, तगड़ा यार व्हील स्पिन कर रही है गाड़ी पता है ये अभी।
And get extra margin for your trades.
ना बीच में बैठो इसी वजह से।
ओ बॉय
भाई तगड़ा व्हील स्पिन है यार गाड़ी में। <laughs>
भाई साहब
और यही कहीं देख।
ना यार, पंच प्यारी लग रही है ना।
इको मोड डालते ही गाड़ी के अंदर में देखो रेंज तो हाँ बढ़ जाती है, पर जो पावर है बिल्कुल घट जाती है भाई। ऐसे लगता है कि मतलब बहुत टाइट टाइट सी चल रही हो, ये वाली फील जो है इस गाड़ी के अंदर से आने लग जाती है। पर वही है, सिटी मोड में नॉर्मल चलेगी और स्पोर्ट्स मोड में डालते के साथ तो पता नहीं भाई क्या ही कैलिब्रेशन कर रखी है गाड़ी के अंदर में, बिल्कुल ऐसी मक्खन सी हो जाती है, पता नहीं सब कुछ ही ढीला ढीला सा हो जाता है। पावर भी गाड़ी के अंदर में एक नंबर की आ जाती है। और तीन रीजन के लिए इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं, जैसे मैंने पहले रिव्यू वाली वीडियो में बोला था रीजन क्या होता है। जैसे आप गाड़ी को डी एक्सेलरेट करोगे तो गाड़ी की जो बैटरी है वो चार्ज होती है, आपको ब्रेकिंग लगाने की भी कम जरूरत पड़ेगी, गाड़ी अपने आप ही ब्रेकिंग लेती है। लेवल तीन में जैसे आप इस गाड़ी को नॉर्मली सिटी में ड्राइव करोगे ना तो भाई आप हो जाओगे परेशान, क्योंकि जो ये गाड़ी है फिर अपने आप ही ब्रेक्स लेती है। आप जैसे एक्सलेटर से पैर हटा लोगे ना तो फिर क्या अपने आप ही एकदम से ब्रेक से लेती है भाई, ये बिल्कुल साफ साफ सा फील होता है। तो लेवल तीन पे मेरा मानना तो यही है। देखो मेरे को तो मज़े आते हैं नहीं, और जो मेरे साथ में बैठते हैं ना उनको भी थोड़े चक्कर से आते हैं। अगर हाँ थोड़ा पैडल पे अगर आपका पैर सेट हो जाता है फिर तो आपको थर्ड लेवल पे भी यूँ है बहुत बढ़िया सी आप लोग के लिए चलेगी। इस चीज़ से क्या है, गाड़ी के जो ब्रेक पैड्स हैं वो भी भाई यहाँ पे कम घसेंगे और आपकी बैटरी भी चार्ज होती रहेगी, तो आपको रेंज भी जो है गाड़ी में ज़्यादा मिलेगी। गाड़ी के अंदर में मेनली दिक्कत कहाँ आती है, रेंज में दिक्कत आती है। इस एक गाड़ी को लेके मैं जेड एस ई वी को लेके मानेसर से लेके अयोध्या तक गया था, साढ़े सात सौ किलोमीटर की मैंने ड्राइव की थी। अगर आपने वो रिव्यू नहीं देखा है ना तो वो एक बार जाके देखना, पूरे मैंने व्लॉग्स डाल रखे हैं क्या क्या स्ट्रगल करना पड़ता है अगर आप गाड़ी को हाईवेज पे लेके निकलते हैं तो। अगर आप फिर सत्रह अट्ठारह लाख रुपए स्पेंड कर रहे हैं तो मेरा ये तो है नहीं कि आप उसको लोकल लोकल में ड्राइव करने के लिए ले रहे हो, कभी ना कभी कहीं ना कहीं तो आप लोग को इस गाड़ी को लेके हाईवे पे निकलना पड़ेगा। और इस गाड़ी के अंदर में मान लो आप पांच जने भी बैठ के जा रहे हो ना तो ऐसा कहीं भी फील नहीं होगा कि गाड़ी मेरे नीचे से टिक गई हो। अगर कोई नया ड्राइवर इस गाड़ी को स्पोर्ट्स मोड में चलाएगा ना और उसने ऐसे एक्सेलरेशन किया तो भाई उसके कंट्रोल से बाहर हो जाएगी गाड़ी। बहुत तगड़ा सा एक्सेलरेशन देती है ये, बहुत तगड़ा सा। जो स्टीयरिंग का रेस्पॉन्स है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है और ब्रेकिंग भी एक नंबर की है। मैंने अभी दस एक मिनट पहले चलाई और फिर भी जो ये गाड़ी है मेरे पूरे कंट्रोल में आ गई। ऐसा कुछ नहीं हुआ कि टाइम के साथ में इस गाड़ी को चलाने में आदत आएगी। इस गाड़ी की चाहे हैंडलिंग हो, चाहे ब्रेकिंग हो, चाहे बिल्ड हो, चाहे रेंज हो, प्राइस के हिसाब से सब कुछ ही आप लोग को इस गाड़ी के अंदर में बहुत ज़्यादा बढ़िया सा मिल जाता है।
तो गाइस ठीक है, यही सब कुछ था आज की इस वीडियो में।
अगर आपको video पसंद आए तो लाइक कर देना। अगर आप इस गाड़ी का रिव्यू देखना चाहते हैं कि क्या क्या चीज़ जो है इस गाड़ी के अंदर में मिल जाती है, तो वो भी मैंने अपने चैनल पर डाल रखा है। जय श्री राम, जय बजरंगबली।